नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम 2022-23 के Haryana के बजट के बारे में पढ़ेंगे। Haryana सरकार द्वारा haal hi mein बजट पेश किया गया है। अब की बार का बजट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है परीक्षा की दृष्टि से, क्योंकि कुछ योजनाओं को शुरू करने की घोषणा की गई है, कुछ पुरस्कार, नीति और नई स्थापनाओं से संबंधित भी घोषणा की गई है। दोस्तों, बजट किसी भी एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, क्योंकि यहाँ से प्रश्न बनने की संभावना बहुत अधिक होती है। तो इस वीडियो में हम Haryana के बजट के प्रत्येक पॉइंट को पढ़ेंगे, ताकि परीक्षा में कोई भी प्रश्न पूछा जाए बजट से संबंधित, हम उसका सही जवाब दे पाएँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले बजट का मतलब जान लेते हैं, बजट क्या होता है। सरकार द्वारा आय और व्यय का विवरण ही बजट कहलाता है। यानी कि सरकार वित्तीय वर्ष में कितने रुपए खर्च करेगी और कितने रुपए कमाएगी, इसका लेखा जोखा ही बजट कहलाता है। भारतीय संविधान में कहीं पर भी बजट शब्द का उल्लेख नहीं किया गया है, बल्कि बजट के स्थान पर वार्षिक वित्तीय विवरण का उल्लेख किया गया है अनुच्छेद 112 में। तो याद रखें, अनुच्छेद 112 में बजट का उल्लेख नहीं है, बल्कि वार्षिक वित्तीय विवरण का उल्लेख है और इसी को हम बजट कहते हैं। अब आइए देख लेते हैं Haryana के बजट को। Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने अपने दूसरे कार्यकाल का तीसरा बजट पेश किया है। आप सभी जानते हैं मनोहर लाल खट्टर का ये दूसरा कार्यकाल है और उन्होंने अपना तीसरा बजट पेश किया है, तीसरी बार बजट पेश किया है। बजट किसके द्वारा पेश किया जाता है? वित्त मंत्री के द्वारा। चूँकि वित्त मंत्रालय मुख्यमंत्री के पास है, इसलिए मुख्यमंत्री ने ही तीसरा बजट पेश किया है। सीएम ने वर्ष 2022-23 के लिए एक लाख सत्तर हज़ार दो सौ पचपन करोड़ रुपए का बजट पेश किया है और यह बजट पिछले वर्ष की तुलना में 15.6% अधिक है। इस पॉइंट को भी आप ज़रूर याद रखें, आंकड़े ज़रूर याद रखें। अब की बार का बजट कितना है? एक लाख सत्तर हज़ार दो सौ पचपन करोड़ रुपए। और यह बजट पिछले बजट से कितना ज़्यादा है? लगभग साढ़े पंद्रह प्रतिशत। ठीक है। वर्ष 2022-23 का बजट पहला ऐसा बजट है जिसे विधानसभा समितियों के माध्यम से पारित करवाया जाएगा और इसके लिए विधानसभा अध्यक्ष ने, विधानसभा अध्यक्ष कौन है? ज्ञानचंद गुप्ता। इसके लिए विधानसभा अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता ने 8 कमेटियों का गठन किया है। आइए बजट की कुछ मुख्य बातें जान लेते हैं। इस बजट में मुख्यमंत्री ने Sushma Swaraj Rajyastriya Purskar की घोषणा की है। सुषमा स्वराज, इनका जन्म 14 फरवरी उन्नीस सौ बावन को हुआ था अम्बाला छावनी में। वे बीजेपी पार्टी से संबंधित थी और पूर्व विदेश मंत्री भी थी। इनका निधन हो गया है और इन्हीं के नाम पर Sushma Swaraj Rajyastriya Purskar की घोषणा की गई है इस बजट में। यह पुरस्कार उन महिलाओं को दिया जाएगा जिन्होंने राष्ट्रीय स्तर पर या फिर जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में अपना नाम कमाया है, Haryana का नाम रोशन किया है, भारत का नाम रोशन किया है। उन महिलाओं को इस बजट से सम्मानित किया जाएगा और जो भी महिलाएं इस बजट के लिए चयनित होंगी उनको 5 लाख रुपए पुरस्कार राशि के तौर पर और साथ ही साथ एक प्रशस्ति पत्र भी दिया जाएगा। ओके, पंचायती राज संस्थानों में महिलाओं की भागीदारी 33% से बढ़ाकर 50% करने की घोषणा की गई है। आप सभी जानते हैं हमारे Haryana में या फिर पूरे देश में त्रिस्तरीय व्यवस्था है, पंचायती राज त्रिस्तरीय है। ग्राम स्तर पर ग्राम पंचायत, ब्लॉक स्तर पर पंचायत समिति और जिला स्तर पर जिला परिषद, ठीक है। और इनमें महिलाओं की भागीदारी पहले 33% होती थी, अब बढ़ाकर 50% कर दी गई है, यानी कि आधी महिलाएं होंगी और आधे पुरुष। महिलाओं को उद्यमिता की ओर आकर्षित करने के लिए एक योजना शुरू की जाएगी, Haryana mukhyamantri uddhyamita yojna. तो याद रखें, Haryana mukhyamantri uddhyamita yojna का संबंध किनसे है? महिलाओं से। महिलाओं को उद्यमशीलता के साथ जोड़ना, एंटरप्रेन्योरशिप के साथ जोड़ना इस योजना का मुख्य उद्देश्य है। और इस योजना के तहत 3 लाख रुपए का लोन दिया जाएगा। किनको दिया जाएगा ये लोन? जिनकी वार्षिक आय 5 लाख से कम है। ओके। और साथ ही साथ Haryana महिला विकास निगम के द्वारा 3 वर्ष तक ब्याज में 7% की छूट भी दी जाएगी। Haryana महिला विकास निगम की बात करें तो इसकी स्थापना 1 अप्रैल 1991 को की गई थी और वर्तमान में इसके चेयरमैन हैं बबीता फोगाट। आप ये भी जानते रहिए Haryana की महिला एवं बाल विकास मंत्री कौन है? कमलेश ढांडा। आइए बढ़ते हैं अगले पॉइंट की ओर। Haryana के 3 जिलों में Kaamkaji mahila chhatrawas स्थापित किए जाएंगे। किन किन जिलों में? Panchkula, गुरुग्राम और फरीदाबाद। इन 3 जिलों में Kaamkaji mahila chhatrawas स्थापित किए जाएंगे। कुछ छात्रावास भवन बनाए जाएंगे ताकि महिलाओं को रोज़गार दिया जा सके, यानी कि महिलाओं को रोज़गार देने के लिए ही Kaamkaji mahila chhatrawas स्थापित किए जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा सहभागिता यानी कि ट्रिपल पी के आधार पर या ट्रिपल पी के माध्यम से 3 महिला आश्रम भी स्थापित किए जाएंगे। मुख्यमंत्री ने अपने बजटीय भाषण में ये भी कहा है, Haryana में 3 नए महिला विश्वविद्यालय भी स्थापित किए जाएंगे। कहाँ कहाँ पर? भिवानी जिले के कुंडल और छपार में और सोनीपत के गन्नौर में 3 नए विश्वविद्यालय स्थापित किए जाएंगे। ओके, बढ़ते आगे। Street lights and sewerage Yojana के तहत प्रदेश में 10,000 की जनसंख्या से अधिक वाले गांवों में नगर निगम की तरह ही, नगरों की तरह ही सुविधाएं उपलब्ध करवाई जाएंगी। यानी ऐसे गांव जहां पर जनसंख्या 10,000 से ज़्यादा है वहां पर नगर की तरह ही सुविधाएं उपलब्ध करवाई जाएंगी। किस योजना के तहत? Street lights and sewerage Yojana के तहत। आप इस योजना को ज़रूर याद रखें। ग्रामीण खंडों और नगर निकायों के बीच प्रतिस्पर्धा बढ़ाने के लिए 2 मिशन कार्यक्रम शुरू किए गए हैं, 2 कार्यक्रम शुरू किए गए हैं। Mission Abhyudaya खंड और Mission Abhyudaya नगर कार्यक्रम। इन कार्यक्रमों को ज़रूर याद रखें। क्यों शुरू किए गए हैं ये? ताकि ग्रामीण खंडों और नगर निकायों के बीच प्रतिस्पर्धा बढ़े। आप सभी जानते हैं स्वस्थ प्रतिस्पर्धा किसी भी एक क्षेत्र के लिए बहुत अच्छी होती है, उसके विकास के लिए अच्छी होती है। इवन अगर हम भी कंपटीशन करते हैं एक दूसरे से तो वो भी हमारे लिए अच्छा होता है, क्योंकि हमारी नॉलेज बढ़ती है, पर्सनालिटी बढ़ती है, स्किल बढ़ती है। तो ऐसे में जब इन दोनों के बीच कंपटीशन होगा, ग्रामीण खंड नगर निकायों से अच्छा काम करने की कोशिश करेंगे और नगर निकाय ग्रामीण खंडों से संबंधित काम करने, ग्रामीण खंडों से संबंधित काम है जो, उनसे अच्छा काम करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो ऐसे में इन दोनों का विकास होगा। ठीक है, शहरी क्षेत्रों में Divyanagar Yojna शुरू की गई है ताकि शहरी क्षेत्रों का भी विकास हो सके। इस वर्ष Haryana रोडवेज के बेड़े में 2000 नई बसें जोड़ने का लक्ष्य रखा गया है और लोगों को पॉइंट टू पॉइंट परिवहन सुविधा देने के लिए मैक्सी कैब योजना भी शुरू की गई है। मैक्सी कैब नीति शुरू की गई है पॉइंट टू पॉइंट परिवहन सुविधा के लिए। मैक्सी कैब क्या है? देखिए, जो ग्रामीण इलाके हो या फिर शहर से दूर दराज के गांव हैं जहां पर ट्रांसपोर्टेशन में दिक्कत होती है, आने जाने में दिक्कत होती है, तो वहां पर मैक्सी कैब नीति शुरू की गई है। वहां पर टैक्सी चलाई जाएगी एक प्रकार से इस नीति के माध्यम से, ताकि ट्रांसपोर्टेशन में कोई बाधा उत्पन्न ना हो। ओके, इस वित्त वर्ष में Haryana के सरकारी स्कूलों में हेरिटेज कॉर्नर भी स्थापित किए जाएंगे। ये हेरिटेज कॉर्नर क्या होंगे? स्कूल के बच्चों के लिए, स्कूल के बच्चे भारतीय इतिहास के बारे में जानें, संस्कृति के बारे में जानें और जो भारत के नायक हैं जिन्होंने हमारे देश को आज़ादी दिलाई थी उनके बारे में जानें, इसलिए प्रत्येक स्कूल में हेरिटेज कॉर्नर्स की स्थापना की जाएगी। सूरजकुंड मेला जो कि एक शिल्प मेला है, ये कहाँ पर लगता है? फरीदाबाद में, और इसकी स्थापना उन्नीस सौ सतासी में की गई थी। फरवरी महीने में इसका आयोजन होता है, लेकिन इस बजट में मुख्यमंत्री ने कहा है कि नवंबर महीने में भी सूरजकुंड शिल्प मेले का आयोजन किया जाएगा। 1100 नई खेल नर्सरियाँ स्थापित की जाएंगी ताकि खेल को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ावा दिया जा सके। और क्या किया जाएगा इन खेल नर्सरियों के माध्यम से? कोच द्वारा खिलाड़ियों को फ्री में कोचिंग दी जाएगी ताकि Haryana खेलों के क्षेत्र में और आगे बढ़ सके। दोस्तों, हमने Haryana विशेष सीरीज़ की शुरुआत कर रखी है, जिसमें हम Haryana के जो वर्तमान टॉपिक चर्चा में रहते हैं उन पर चर्चा करते हैं इस वीडियो में हम इस सीरीज़ में। अगर आपने इस सीरीज़ को फॉलो नहीं किया है तो ज़रूर करें, डिस्क्रिप्शन में इस सीरीज़ का लिंक दे रखा है। 18 वीडियो हम बना चुके हैं। नई स्थापनाओं से संबंधित भी हमने कल वीडियो बनाई है। 2020 में जनवरी और फरवरी में जो नई स्थापनाएं की गई हैं केंद्र सरकार के द्वारा या फिर राज्य सरकारों के द्वारा, उस पर भी हमने वीडियो बनाई है। और केंद्र तथा राज्य सरकारों के द्वारा जो योजनाएं शुरू की गई हैं 2022 में ही, उस पर भी हमने वीडियो बना रखी है। साथ ही साथ जो नई नियुक्तियां की गई हैं उस पर भी हमने वीडियो बना रखी है, तो आप इन वीडियो को भी ज़रूर देखें।
बढ़ते आगे, राष्ट्रीय खेल संस्थान की तर्ज पर Haryana राज्य खेल संस्थान की स्थापना की जाएगी। कहाँ पर की जाएगी? Panchkula में। डायरेक्ट प्रश्न बनेगा एग्जाम में। Haryana राज्य खेल संस्थान किस जिले में स्थापित किया जाएगा? Panchkula में। ठीक है। फ्लाइंग प्रशिक्षण के लिए ऋण प्राप्त करने के लिए क्रेडिट गारंटी योजना शुरू की जाएगी। राज्य के सरकारी चिकित्सा कॉलेजों में पीजी कोर्स के लिए 40% सीटें सरकारी चिकित्सकों के लिए आरक्षित की जाएगी। आप ये संख्या ज़रूर याद रखें। चिकित्सा के क्षेत्र में और क्या कुछ किया गया है, आइए देख लेते हैं। छोटे कस्बों और बड़े गांव में जो अस्पताल है वहाँ पर नर्सिंग होम खोलने पर तीन वर्ष तक ऋण के ब्याज में दो प्रतिशत की छूट दी जाएगी और प्रत्येक खंड में टीबी जांच के लिए मोलिक्यूलर टेस्टिंग लैब की सुविधा प्रोवाइड करवाई जाएगी। टीबी यानी कि ट्यूबरकुलोसिस, इसको हिंदी में तपेदिक बोला जाता है या फिर क्षय रोग बोला जाता है। बैक्टीरिया से होता है ये रोग, और बैक्टीरिया कौन सा है? माइकोबैक्टीरियम, ठीक है ना। सबसे ज़्यादा ये हमारे फेफड़ों को प्रभावित करता है और इसके लिए मोलिकुलर टेस्टिंग लैब कहाँ पर स्थापित की जाएगी? हर खंड में स्थापित की जाएगी। बढ़ते आगे, PGIMS यानी कि Pandit Bhagwat Dayal Sharma post graduate institute of medical sciences, ये रोहतक में स्थित है। यहाँ पर किडनी प्रत्यारोपण सुविधा शुरू की जाएगी। जो व्यक्ति बीमार है उसको किडनी प्रोवाइड करवाई जाएगी। अगर कोई भी व्यक्ति किडनी देना चाहता है किसी दूसरे व्यक्ति को तो वो दे सकता है। यानी कि कोई मरा हुआ व्यक्ति है या फिर जिंदा व्यक्ति है, उसकी किडनी को दूसरे व्यक्ति में डाला जाएगा। यह है किडनी प्रत्यारोपण सुविधा जो कि PGIMS Rohtak में शुरू की जाएगी। इसकी स्थापना कब की गई थी? 1960 में, और ये रोहतक में है। देख लेते हैं आगे, राज्य की लड़कियों को परिवहन सुविधाएं देने के लिए साथ ही सुरक्षित एवं सुलभ Haryana पहल शुरू की जाएगी। मोस्ट इम्पोर्टेंट लाइन है ये। साथ ही सुरक्षित एवं सुलभ Haryana पहल का संबंध किन से है? महिलाओं से। महिलाओं को परिवहन सुविधाएं देने के लिए ये योजना शुरू की गई है। शुरू की जाएगी अप्रैल 2023 में। सरकारी कॉलेजों व सीनियर सेकेंडरी स्कूलों में कौशल प्रशिक्षण व प्रमाणन की प्रमाणन को शामिल किया जाएगा और कौशल विकास के लिए Guru shishya yojna भी शुरू की गई है। और इस योजना के तहत पच्चीस हज़ार गुरु और पचहत्तर हज़ार शिष्यों को प्रशिक्षण दिया जाएगा, स्किल डेवलपमेंट किया जाएगा। बढ़ते आगे, औद्योगिक प्रशिक्षण को बढ़ावा देने के लिए दोहरी ट्रैक प्रणाली के तहत कौशल प्रशिक्षण केंद्र खोले जाएंगे। कौशल प्रशिक्षण केंद्र यानी कि स्किल डेवलपमेंट के लिए खोले जाएंगे ये। और किस योजना के तहत या किस प्रणाली के तहत खोले जाएंगे? दोहरी ट्रैक प्रणाली के तहत।
किसान को किराए पर मशीनें उपलब्ध कराने के लिए मशीन बैंक केंद्र स्थापित किए जाएंगे। कितने स्थापित किए जाएंगे ये? पाँच। तो याद रखें, मशीन बैंक केंद्र, इनका संबंध किससे है? किसानों को किराए पर मशीन उपलब्ध करवाने के लिए ये स्थापित किए जाएंगे। साथ ही साथ किसानों को मार्गदर्शन देने के लिए, किसानों का मार्गदर्शन करने के लिए प्रगतिशील किसान कृषि दर्शन कार्यक्रम भी शुरू किया गया है। किसानों के हित में जो काम चल रहे हैं उनको आप विशेष रूप से याद रखें। फसल समूह विकास कार्यक्रम के तहत सौ पैक हाउस स्थापित किए जाएंगे। पैक हाउस क्या होते हैं? इन पैक हाउसेस को इसलिए स्थापित किया जाता है ताकि उत्पादन की ग्रेडिंग, पैकेजिंग और मार्केटिंग को आसान बनाया जा सके। यानी कि उत्पादन को सही ढंग से बेचने के लिए ही ये पैक हाउस स्थापित किए जाते हैं। और किस योजना के तहत या फिर किस कार्यक्रम के तहत स्थापित किए जाएंगे ये? फसल समूह विकास कार्यक्रम के तहत। कितने स्थापित किए जाएंगे? सौ। बहुत ही प्रसिद्ध पर्यावरणविद थे Dharshan Lal Jain, इनके नाम पर Dharshan Lal Jain Purskar की घोषणा की गई है और इसमें पुरस्कार राशि के तौर पर तीन लाख रुपए दिए जाएंगे। पीछे हमने पढ़ा था सुषमा स्वराज के नाम पर भी एक पुरस्कार की घोषणा की गई है, वो महिलाओं के लिए है और उसमें पुरस्कार राशि के तौर पर पाँच लाख रुपए दिए जाएंगे। Dharshan Lal Jain Purskar में पुरस्कार राशि कितनी दी जाएगी? तीन लाख रुपए। Haryana में टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए ई टूरिज्म नीति तैयार की जाएगी। Haryana में जो टूरिज्म मंत्री हैं वो कौन हैं? Haryana के टूरिज्म मंत्री हैं या फिर पर्यटन मंत्री हैं कंवरपाल गुर्जर, और Haryana पर्यटन निगम के चेयरमैन भी कंवरपाल गुर्जर हैं। सीएम ने यह भी बताया है कि बाजरे और अन्य फसलों के अनुसंधान के लिए अक्षेत्रीय अनुसंधान केंद्र स्थापित किए जाएंगे। कहाँ पर? भिवानी में। मेट्रो परियोजनाओं के लिए Haryana फाइनेंशियल सर्विस लिमिटेड की स्थापना की गई है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है भाई। Haryana फाइनेंशियल सर्विस लिमिटेड की स्थापना क्यों की जा रही है? ताकि मेट्रो जैसी परियोजनाओं को लोन दिया जा सके। वैट, वैट मतलब वैल्यू एडेड टैक्स, ये एक इनडायरेक्ट टैक्स है, अप्रत्यक्ष कर है। जब वस्तु खरीदी जाती है उसी टाइम ये टैक्स लगता है, ठीक है ना। लेकिन जो बड़े-बड़े लोग हैं जो साल में लगभग पाँच लाख रुपए से ज़्यादा कमाते हैं, जिनका टर्नओवर है पाँच लाख रुपए साल में नहीं महीने में, जिनका टर्नओवर है पाँच लाख रुपए, उनको भी वैट देना पड़ता है अलग से। और जिनका वैट बकाया है उसके निपटान के लिए एक मुश्त निपटान योजना शुरू की गई है। एक मुश्त निपटान योजना किससे संबंधित है? जिन व्यक्तियों ने वैट नहीं जमा करवाया है अपना, वो वैट जमा करवाएं, उसका निपटान करवाएं, इसलिए ये योजना शुरू की गई है। Haryana परिवार सुरक्षा न्यास की स्थापना की जाएगी ताकि बीमा कवर प्रदान किए जा सकें।
कौशल विकास को बढ़ावा देने के लिए एस टी ई एम लैब स्थापित की जाएगी। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लैब्स हैं। एस टी ई एम यानी कि स्टेम लैब, इसका पूरा नाम है science technology engineering and maths. ये विषय बहुत ही टिपिकल होते हैं। इन विषयों को रोचक तरीके से समझाने के लिए, सिखाने के लिए ही ये लैब स्थापित की जाएंगी। आगे बढ़ते हैं। शिक्षा और शोध को बढ़ावा देने के लिए इंस्टीट्यूट ऑफ इमर्जिंग टेक्नोलॉजी की स्थापना की जाएगी। कहाँ पर? मानेसर में। तो याद रखें, इंस्टीट्यूट ऑफ इमर्जिंग टेक्नोलॉजी का टेक्नोलॉजी की स्थापना कहाँ पर की जाएगी? मानेसर, गुरुग्राम में। और पीछे हमने कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाई थी जहाँ पर हमने ये पढ़ा था, भारत का सबसे बड़ा इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन भी गुरुग्राम में स्थापित किया जा रहा है। अब आइए देख लेते हैं मुख्य आवंटन को, किस क्षेत्र को कितना पैसा दिया गया है। जूम कर कर देख लेते हैं इसे। कृषि एवं संबंध गतिविधि यानी कि एग्रीकल्चर एंड अलाइड एक्टिविटी को छः हज़ार चार सौ सत्तानवे करोड़ रुपए दिए जाए, दिए जाएंगे। इतने रुपए खर्च किए जाएंगे इस पर। शिक्षा एवं जल संसाधन यानी कि इरिगेशन एंड वाटर रिसोर्सेज के लिए छः हज़ार एक सौ छत्तीस करोड़ रुपए। लोक निर्माण सड़क और पुल यानी कि public work roads and bridges के लिए चार हज़ार सात सौ बावन रुपये, सॉरी चार हज़ार सात सौ बावन करोड़ रुपए। जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी यानी कि पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग के लिए चार हज़ार पाँच सौ चौवन करोड़ रुपए। ट्रांसपोर्टेशन यानी कि परिवहन के लिए तीन हज़ार सात सौ आठ रुपये और सहकारिता यानी कि कोऑपरेशन के लिए एक हज़ार पाँच सौ सैंतीस रुपये। साथ ही साथ तकनीकी शिक्षा और कौशल विकास यानी कि technical education and skill development के लिए एक हज़ार एक सौ पाँच करोड़ रुपए। उद्योग और वाणिज्य यानी कि इंडस्ट्री एंड कॉमर्स के लिए पाँच सौ अट्ठानवे करोड़ रुपए दिए गए हैं। इतने रुपए खर्च किए जाएंगे। दोस्तों, जनवरी और फरवरी की करंट अफेयर से संबंधित भी हमने वीडियो बना रखी है। अगर आपने वो नहीं देखी है तो आप देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक दे रखा है। मैं यहाँ पर एक बात और बताना चाहता हूँ आपको। मेरे दोस्त जिनका नाम दीपक है, उनके द्वारा एक वेबसाइट भी शुरू की गई है। वेबसाइट का नाम है W W W dot Radhe job alert dot com. अगर आप वैकेंसी से संबंधित नई अपडेट पाना चाहते हैं तो आप इस वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं। तो दोस्तों, ये था इस वीडियो का एंड। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ अभी सब्सक्राइब करें। इससे अगली वीडियो में हम बजट के एमसीक्यू के बारे में पढ़ेंगे। इस वीडियो से जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो एमसीक्यू के रूप में हम पढ़ेंगे इससे अगली वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।